हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नया वीडियो। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो Paytm के ऊपर है। आज इस वीडियो में मैं आपको Paytm के अंदर कोई भी अपना Bank Account ऐड कैसे करते हैं वो बताऊंगा, या हमारे यदि Paytm के अंदर दो तीन Bank Account हैं तो हम किस अकाउंट को प्राइमरी अकाउंट बनाना चाहते हैं कि जिससे कि कोई हमें यदि मनी सेंड करे तो हमें किस Bank Account में प्राप्त हो, वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। और किस तरह से हम हमारे Bank Account का पिन चेंज कर सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। इसके लिए दोस्तों आप अपना Paytm ओपन कर लें, Paytm को कंप्लीट पहले अपडेट कर लें प्ले स्टोर पे जाकर। ये देखिए मेरा Paytm का Bank Account है, ये मैंने अपना Paytm ओपन कर लिया है। आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जनरली वो ऑप्शन मिलेगा ही नहीं कि हम कहाँ से अपना Bank Account ऐड करेंगे। तो मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत ही आसान है। ये हमारी ऊपर लेफ़्ट साइड में टॉप के ऊपर हमारी प्रोफाइल फ़ोटो है। मैंने प्रोफाइल फ़ोटो पे जब क्लिक करता हूँ तो यहाँ नीचे की तरफ हमारे पास यहाँ पे ये सारे कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें से ये ऑप्शन है हमें UPI and payment setting, यहाँ पे क्लिक करना है। मैंने यूपीआई पेमेंट सेटिंग पे क्लिक किया, मेरे सामने अब ये ऑप्शन आ गए हैं। ये पेमेंट सेटिंग, इसमें मेरा ये सबसे ऊपर जो ऑप्शन है UPI and link bank account, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ दिखेगा कि मेरे जो भी Bank Account है वह यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो पहले चीज़ तो मैं आपको इसमें बताना चाहता हूँ, आपने जो भी बैंक यहाँ पे मार्क कर रखा है वो आपका डिफ़ॉल्ट रिसीविंग Bank Account है कि यदि कोई आपको Paytm के द्वारा मनी सेंड करता है तो आपको उसी अकाउंट में प्राप्त होगा। यदि मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ तो ये देखिए मैंने इसको चेंज किया है, अब ये मेरा ये यूनियन बैंक वाला अकाउंट डिफ़ॉल्ट अकाउंट हो गया है। और यदि मैं वापस से चेंज करना चाहता हूँ तो मैं इसको पहले वाले को सिलेक्ट कर लूँगा। तो इससे मेरा यहाँ पे जो भी Bank Account होगा वो प्राइमरी Bank Account होगा, जिससे कि मुझे मनी रिसीव होगी। और इनके अलावा अगर मैं और कोई इन Bank Account का यदि पिन चेंज करना चाहता हूं तो यहाँ पे आपको यहाँ दिखेगा, ये देखिए ये चेंज पिन ऑप्शन है। तो मैं यहाँ से अपने Bank Account का टी पिन भी ट्रांजैक्शन पिन होता है वो भी मैं चेंज कर सकता हूँ। इसके अलावा मैं यहाँ से इनका बैलेंस भी चेक कर सकता हूँ। आपको ये देखिए ये ऑप्शन दिख रहा होगा, ये देखिए ये चेक बैलेंस, मैं एक बार आपको बैलेंस चेक करके बता देता हूँ। ये देखिए, और यदि मुझे पिन चेंज करना हो तो यहाँ चेंज पिन पे करके भी मैं पिन चेंज कर सकता हूँ। इसके अलावा इनके अलावा भी अगर मैं कोई और Bank Account ऐड करना चाहूँगा तो यहाँ ये नीचे लिखा हुआ है ऐड अनदर Bank Account, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं अपना जो भी डिफ़ॉल्ट Bank Account है, कोई सा भी जो Bank Account मुझे ऐड करना है वो Bank Account मैं ऐड कर लूँगा, बशर्ते कि उसमें भी वही मोबाइल नंबर हो जो हमारा Paytm का मोबाइल नंबर है। यहाँ पे ये मैसेज ये लिखा हुआ है, यदि कोई भी एक बैंक हमारे डिफ़ॉल्ट Bank Account में यदि ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं तो Paytm automatically another bank account को रिसीविंग Bank Account बना लेता है। यानी किसी एक Bank Account जो हमारा प्राइमरी है उसके अंदर कई सारे ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा हेवी ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं, तो Paytm automatically default bank account को चेंज कर लेता है। इसके अलावा भी आपको यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि आप आपके इस पर फिंगरप्रिंट भी लगा सकते हैं। ये यूज़ फिंगरप्रिंट है, यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट भी लगा सकते हैं। आप अपना यूपीआई का नंबर भी चेंज कर सकते हैं। और यदि आपको किसी चीज़ से कुछ रिलेटेड कोई इश्यूज़ है, या तो ये twenty four into help and support पे भी अपना टिकट इरेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको ये Paytm के अंदर कुछ बेसिक सी जानकारी दी है। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेके आता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।